मनुष्य सीखना चाहे तो हर परिस्थिति से कुछ ना कुछ सीख सकता है। तो मैम मैं यही चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि हर परिस्थिति जो है वो हमारे जीवन में कुछ ना कुछ सिखाने आती है, तो हमें निराश नहीं होना चाहिए जब चीज़ें हमारे अकॉर्डिंग ना हो। तो मैं चाहूँगी मैम हमारे दर्शकों को बताएं।
बिल्कुल ठीक है, हर परिस्थिति हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। जीवन है ही सीखने की चीज़। सुख और दुख की परिभाषा हमने अपने माइंड से, अपनी बुद्धि से बनाते हैं, अपनी सोच से बनाते हैं, परंतु हर परिस्थिति हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। तो हमेशा कोशिश करें कि ये जो परिस्थिति हमारे सामने आई है, चाहे किसी रूप में भी है, चाहे कोई भी चैलेंज है, वो हमें सिखाना क्या चाहता है। अगर आपको खुद को समझ ना आए तो हम उस परिस्थिति से ही प्रश्न कर सकते हैं कि तुम मुझे सिखाना क्या चाहते हो। उसमें चाहे हमारे शरीर की कोई बीमारी ही क्यों ना हो, वो भी हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। परिवार के रिलेशंस में अगर कोई बात है तो वो भी हमें कुछ ना कुछ सिखाती है। संसार में हम रह रहे हैं, हर सिचुएशन, हर परिस्थिति, कोई भी जीव जंतु प्राणी पेड़ पौधे हमें हमेशा सिखाते रहते हैं। इसलिए अवेयर रहें, जागरूक रहें कि वो परिस्थिति हमें क्या सिखाने चाहती है, कौन सा लेसन हम इससे सीख सकते हैं, तो हम अपने जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे। इसलिए हर परिस्थिति को बहुत जागरूकता के साथ जीवन में धारण करें और उससे कुछ न कुछ सीखते हुए सुख का अनुभव करें।
जी, और जागरूकता के साथ हर परिस्थिति को धारण करने के लिए ज़रूरी है ध्यान करना, क्योंकि ध्यान होगा तभी हम जागरूकता के साथ सीख पाएंगे हर परिस्थिति से।
ध्यान। जी, ध्यान के लिए मतलब हमें ध्यान करना क्यों है ये भी हमें पता होना चाहिए।
जी।
हम सोचते हैं कि ध्यान एक प्रक्रिया है, बस कर ली और है। मेन उसका मकसद क्या है कि हम अपनी जो आत्मा की आवाज़ है, इंट्यूशन पावर है, उसको समझ पड़े।
जी।
उसको समझने के बाद ही हम जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। तो ध्यान, ध्यान के लिए ज़रूरी है तीन चीज़ें। आप अपनी लेग्स क्रॉस करिए, दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में फंसा लीजिए, स्पेक्स पहनिए तो उतार लीजिए, जिस भी स्थान पर आप बैठे आरामदायक स्थिति में बैठे और केवल आती हुई श्वास और जाती हुई श्वास के साथ जुड़े। यही ध्यान की सबसे अच्छी विधि।